मैरिज का सीजन आ गया है आप बहुत सारी शादियां होंगी देव इतनी क्यारस कली भीती है अब हम जल्दी से शादी की तैयारियों में जुटे हैं नहीं शादी की तैयारियां तो बहुत हो गई लागों करूनों बहुत खर्च हो गई लेकिन क्या आपने असली सोने की परक ही अच्छा है जितना आपने सोचा यहने आपको जीवन साथी चाहे वो लड़की हो चाहे लड़का हो कितना आप एक दूसरे से एक्सपेक्ट करते हैं चेक किजिए क्या चाहते हैं तीसरी बात कितने एक दूसरे के साथ अच्जिस्ट करने को तयार हैं क्या भावना हैं सा उनों के साइट से चकाचांद के बीच फामिली के प्रेजन्स को देखकर एक्जिस्टेंस को देखकर फिनांशल स्टेटस को देखकर वो भूल जाते हैं कि इससे जादा इंपॉर्टन बाग्राउंड है जो की चेक करने वाले होते हैं बिहेवियर से लेकर अब उनका लिविं अगर आप अलग होते हैं तो पालन की जिम्मेदारी दोनों की होगी ऐसा मेरा मानना है और यह केसे लगातार बढ़ते देखकर मैं मजबूर हूँ और पोस्ट करने के लिए साथी साथ कि जिम्मेदारी माता पिता के दोनों के साइट की आपकी दोनों की रहेगी यहन्य शा आजकल माबाप को सिंगानिया जी जैसे एक पिता को मजबूर होना पड़ता है ये कहने के लिए कि डेच से पहले अपनी प्रॉपटी जो है वो नाम ना करें अपने बच्चों के ये सच है ये आप पर भी लागो होता है कर हो सकता है आपके साथ ये हो so you have to see कि जो प्रॉपटी है आपको मालूम होना चाहिए अपने राइट्स मालूम होने चाहिए as a boy as a girl और even आपके बच्चों के क्या राइट्स होंगे in case अगर कुछ नेगिटिव हो जाता है तो प्रॉपटी का किस तरह से बटवारा हो किस तरह के प्रॉपटी अगर आप का abuse नहों इतने सारे laws हैं जो कि आपको जानना ज़रूरी हैं लेकिन ये सब marriage से पहले क्योंकि अगर आपका abuse होता है मारना पीतना होता है और आप उसको लगातार सहन करते हैं और सिर्फ इसलिए कि बच्चे आपके पल जाएं बहुत गलत चीज़ है क्योंकि बच्चा जब य आगे एक अच्छी life, balance life, emotionally balanced life नहीं बिता सकता तो ये ज़रूरी है कि ये pattern में आप बच्चे को एंटर ना होने दें और ना ही खुद इस abuse के लिए तैयार हों अगर ये abuse जो कारण होते हैं वो अलग बात है लेकिन आपके नस हैने के कारण है आत्मसाब, सभाब, इमान, सब कुछ आपको उसकी सम्मान की रक्षा करने है, आप अपने दोस्तों से मिल सकते हैं या नहीं, कितने दोस्त बना सकते हैं, उनके साथ बाहर जा सकते हैं या नहीं, और घुल मिल सकते हैं कि नहीं, social life आपकी क्या रहेगी, आपको अपने पती के दोस्तों को क्या दूरी बना के रखनी है क्या एक border रहना चाहिए border line रहनी चाहिए कितना जो अगर आप भी कमाती है husband भी कमाते है या business man भले हो लेकिन आपके पास अपने finance की वेवस्ता जरूर होने चाहिए अगर आप कमाती है भी कमाती है तो आपका कितना percent contribution रहना चाहिए यहने 50% आपका 50% उनका यह ज या 40-60 रहेगा या 50-50 रहेगा depend करता है इसका एक अलग वीडियो में बनाओगी साथ ही साथ एक बहुत जरूरी बात कि आपको एक दूसरे के genetics का ग्यान होना यहने कि medical issues कहीं जो family में चलते आ रहे हैं वो कौन से हैं ऐसे बीमारिया genetics में साथ बाती हैं तो आप ध्यान रख मैंने यह चार वीडियो सिरीज बनाई है marriage partner कैसे choose करना जो कुछ बहुत ही basic चीज़े हैं लेकिन आपको यह देखना चाहिए ताकि आप initially जान सके हम अब उसी रहा पर हैं कि जहाँ शादी का मौसम आया है तो ध्यान रखें